बड़ी देर के वाद विवाद के बाद ये तया हुआ के सच मुछ नौकरों को निकाल दिया जाए आखिर ये मोटे मोटे किस काम के हैं हिल कर पानी नहीं पीते इन्हें अपना काम खुद करने की आदत होनी चाहिए काम चूर कहीं के तुम लोग कुछ नहीं इतने सारे ओ और सारा दिन उध्य मचाने के सिवा कुछ नहीं करते और सच मुछ हमें खयाल आया कि हम आखिर काम क्यों नहीं करते हिल कर पानी पीने में अपना क्या खर्च होता है इसलिए हमने तुरंट हिल हिला कर पानी पीना शुरू किया हिलने में धक्के भी लग जाते हैं और हम किसी के दवैल तो थे नहीं कि कोई धक्का दे जाए तो सह जाए लीजे पानी के मटकों के पास ही घमासान युद्ध हो गया सुराहियां उदर लुडकी मटके इधर गए कपड़े भीगे सो अलग ये भला काम करेंगे करेंगे कैसे नहीं देखो जी जो काम नहीं करेगा उसे रात का खाना हर्गिस नहीं मिलेगा समझे ये लीजे बिलकुल शाही फर्मान जारी हो रहे हैं हम काम करने को तयार हैं काम बताय जाएं हमने दुहाई दिले बहुत से काम है जो तुम कर सकते हो मिसाल के लिए ये दरी कितनी मैले हो रही हैं आंगन में कितना कूड़ा पड़ा है पेडों पानी देना है और भाई मुफ्त तो ये काम करवाय नहीं जाएंगे तुम सब को तन्खवा भी मिलेगी अब मिया ने कुछ काम बताए और दूसरे कामों का भी हवाला दिया माली को तन्खवा मिलती है अगर सब बच्चे मिलकर पानी डाले तो खुदा के लिए नहीं घर में बार आ जाएगी अम्मा ने याचना कि फिर भी तन्खवा के सपने देखते हुए हम लोग काम पर तुल गए एक दिन फर्शी धरी पर बहुत से बच्चे जुट गए और चारों और से को ने पकड़ कर जटकना शुरू किया दोचार ने लकडिया लेकर धुआदार पिटाई शुरू कर दी हाई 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 सारा घर धूल से अट गया खास्ते खास्ते सब बेदम हो गया सारी धूल जो दरी पर थी जो फर्श पर थी सब के सिरों पर जम गई नाकों और आखों में घुज गई बुर्या हाल हो गया सबका हम लोगों को तुरंत आंगन में निकाला गया चलो निकलो यहां से अंगर में चलो जारे जादू रहे हैं चलो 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 जाओ कि वहां हम लोगों ने फोरण जाडू देने का फैसला किया अब जाडू क्योंकि एक थी और तनखा लेने वाले उम्मीद्वार बहुत इसलिए क्षण भर में जाडू के पुर्जे उड़ गए जितनी सीखें जिसके हाथ पढ़ी वह उनसे ही उल्टे सीधे हाथ मारने लगा और अम्मा ने सिर पीट लिया अए अल्ला ये क्या कर दिया पूरी जाडू अलग कर दी पूरे घर में भिखेर दी चलो फिमन चलो अड़ो यहां दे अरे भाई ये बुजर्ग काम करने दें तो इंसान काम करे जब जरा-जरा सी बात पर टोकने लगें तो बस हो चुका काम असल में जाडू देने से पहले जरा सा पानी चुड़क लेना चाहिए बस ये ख्याल आते ही तुरंत दरी पर पानी चुड़का गया एक तो ऐसे धूल से अटे हुई थी पानी पढ़ते ही सारी धूल की चड़वन गई हाए हाए ये क्या कर दिया पूरा घर पानी पानी कहां से शुरू करूँ हाए हाए चलो निकलो यहां से आंगन से निकलो अब सब आंगन से भी निकाले गए तै हुआ के प्यूणों को पानी दिया जाए बस सारे घर की बाल्टियां लोटे तसले भगाउने पतीलिया लूट ली गई जिन्हें ये चीजें भी न बिली वो डोंगे कटोरे और गिलाजी ले भागे अब सब लोग नल पर तूट पड़े यहाँ भी वो घमासान मची क्या मजाल जो एक बून पानी भी किसी बरतन में आ सके ठूसा मुठास किसी बाल्टी पर पतीला और पतीले पर लोटा और भगोने और डौंगे पहले तो धक्के चले फिर कोहनिया और उसके बाद बरतन अरे जी जी जल्दी चलो वहाँ देखो नल पर कैसे घमासान मची हुई है चलो फॉरन बड़े भाईयों बहनों मामों और दमदार मौसियों फूफियों की कुमक भेजी गई फॉज मैदान में हत्यार फेटकर पीछ दिखा गई इस धीगा मुष्टी में कुछ बच्चे कीचर में लत्पत हो गए जिने नहलाकर कपड़े बदलवाने के लिए नौकरों की वर्तमान संख्या काफी नहीं थी पास के बंगलों से नौकर आये और चार आना प्रती बच्चा के हिसाब से नहलवाए गए हम लोग कैल हो गए कि सचमूच ये सफाई का काम अपने बस की बात नहीं है और ना पेड़ों की देखभाल हमसे हो सकती है हम कम से कम मुर्गियां ही बंद कर दें बस शाम ही से जो बास चड़ी हाथ पड़ी लेकर मुर्गियां हाकने लगे पर साब मुर्गियों को भी किसी ने हमारे विरुद्ध भढ़का रखा था उट पटांग इधर उधर कूदने लगी दो मुर्गियां खीर के प्यालों से जिन पर आया चांदी के वरक लगा रही थी दोड़ती फलफलाती हुई निकल गई तूफान गुजरने के बात पता चला के प्याले खाली हैं और सारी खीर दीदी के कामदानी के दुपटे और ताजे धुले सिर पर लगी हुई है एक बड़ा सा मुर्गा अम्मा के खुले हुए पांदान में कूद पड़ा और कत्थे चुने में लुथुडे हुए पंजे लेकर नानी अम्मा के सफेद दूज जैसी चादर पर चापे मारता हुआ निकल गया एक मुर्गी ही दाल की पतीली में छपाक मार कर भागी और सीधी जाकर मुरी में इस तेजी से फिसली के सारी कीचर मौसी जी के मुँपर पड़ी जो बैठी हुई हाद मुद हो रही थी अधर सारी मुर्गियां बेन अकेल का उट बनी चारों तरफ दोड़ रही थी एक भी दड़बे में जाने को राजी ना थी हिधर किसी को सूजी के जो भेड़े आयु ही है लगे हाथों उन्हें भी दाना खिला दिया जाए दिन भर की भूकी भेड़े दाने का सूप देखकर जो सबकी सब जपती तो भाग कर जाना कठिन हो गया लश्टम पश्टम तख्तों पर चड़ गई पर भेड़ चाल मशूर है उनकी नजर तो बस दाने के सूप पर जमी हुई थी पलंगों को फलांगती बरतन लुड़काती साथ साथ चड़ गई तख्त पर बानी दीदी का दुपट्टा फेला हुआ था जिस पर गोखरी चमपा और सलमा सितारे रखकर बड़ी दीदी मुगलानी बुवा को कुछ बता रही थी भेड़ें बहुत निसंकोच सबको रहती हुई मेगलों के छिड़काओं करते हुई दोड़ गई जब तूफान गुजर चुक तो ऐसा लगा जैसे जर्मनी की सेना टैंकों और बंबारों सहित उधर से चापा मार कर गुजर गई हो जहाँ जहाँ से सूब गुजरा भेड़ें शिकारी कुत्तों की तरह गंद सूंखती हुई हमला करती गई हजजन मा एक पलंग पर दुपट्टे से मू अढ़ा के सो रही थी उन पर से जो भेड़ें दोड़ी तो न जाने वो सपने में किन महलों की सेर कर रही थी दुपट्टे में उलजी हुई मारो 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 चीखने लगी है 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 इतने में भेड़ें सूप को भूल कर तरकारी वाली की टोक्री पर तूट पड़ी है वो दालान में बैठी मटर की फलियां तोल तोल कर रोसोईय को दे रही थी हाँ ठीक है यह ले इस इसे भी तोल इसे भी तोल दे हाँ जरा सी देर में भेड़ों ने तरकारी छिल को समेथ अपने पेट की कड़ाई में जोंक दी इधर ये प्रलाय मची थी उधर दूसरे बच्चे भी लापरवा नहीं थे इतनी बड़ी फॉज थी जिससे राग का खाना न मिलने की धमके मिल चुकी थी वे चार भैसों का दू दूने पर जुट गए दुली बेधुली बाल्टी लेकर आठ हाथ चार धनों पर पिल पड़े भैस एक दम जैसे चारों पैर जोड़कर उठी और बाल्टी को लात मार कर दूर जा खड़ी हुई तया हुआ कि भैस की अगाली पिछाड़ी बांदी जाए और फिर काबु में लाकर दूर दूर लिया जाए बस जूले की रस्सी उतार कर भैस के पैर बांद दिये गए पिछले दो पैर चाचा जी की चार पाई के पाईओं से बांध अगले दो पैरों को बांधने की कोशिश जारी थी कि भैस चौकन नी होगी चूट कर जो भागी तो पहले चाचा जी समझे कि शायद कोई सपना देख रहे हैं फिर जो चार पाई पानी के ड्रम से टकराई और पानी छलक कर गिरा तो समझे के आधी तूफान में फसे हैं साथ में भूचाल भी आये हुआ है और जल्दी ही उन्हें असली बात का पता चल गया और वो पलंग की दोनों पटियां पकड़े बच्चों को छोड़ देने वालों को बहला बुरा सुनाने लगए अनष्यधाल है किस ने छोड़ दिया ऐने रें जाओ कुर झाओ कुर। कुट कूँ है हए है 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 बला मजा नहीं था बहस भागे जा रही थी और पीछे पीछे चार पाई और उस पर बैठे हुए थे चा-चा-जी एक बूल होई गई यहीं बच्वड़ा थो खोले नहीं इसलिए ततकाल बच्वड़ा भी खोल दिया गया तीर निशाने पर बैठा और बच्वड़ी की ममता में व्याकुल होकर भैंस ने अपने खुरों को ब्रेक लगा दिये बच्वड़ा ततकाल जुट गया दुहने वाले ग्लास कटोरे लेकर लपके चूकि बाल्टी तो छपाक से गोबर मिंजागीरी थी बच्वड़ा फिर बागी हो गया कुछ दूद जमीन पर और कपड़ों पर गिरा दो चार धारे गिलास कटोरों पर भी पड़ गई बाकी बच्वड़ा पी गया यह सब कुछ कुछी मिंटों के तीन चौथाई में हो गया घर में तूफान उट खड़ा हुआ ऐसा लगता था जैसे सारे घर में मुर्गियां भेडें तूटे हुए तसले बाल्टिया लोटे कटूरे और मच्चे थे बच्चे बाहर किये गए मुर्गियां बाग में हकाई गई बातम सा मनाती तरकारी वाली के आंसु पहुंचे गए और अम्मा आगरा जाने के लिए सामान बानने लगी या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो नहीं तो मैं चली माय के हाँ अम्मा ने चुनोती दे दी और अब्बा ने सब को कतार में ख़ड़ा करके पूरी बटालियन का कोट मार्शल कर दिया खड़े हो जाओ सब खड़े हो जाओ अगर किसी बच्चे ने घर की किसी चीज को हाथ लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा समझें यह लीजिए इन्हें किसी करवड शांती नहीं हम लोगों ने भी निश्चे कर लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाएगा हिल कर पानी भी नहीं पिएंगे हुआ हुआ है